Hello everyone, welcome everybody to our YouTube channel. In this video, I shall discuss with you the official syllabus of HPCL requirement 2023. आप सभी को मालूम है हाल ही HPCL का रिक्वायरमेंट आ चुकी है। मुंबई रिफाइनरी का, बेसिकली मुंबई रिफाइनरी का ही रिक्वायरमेंट है। तो उसका जो ऑफिशियल वेबसाइट पर जो सिलेबस अभी अवेलेबल है, मैं उसको आपके साथ डिस्कशन करने जा रहा हूँ। तो कृपया वीडियो के आखिरी तक हमारे साथ बने रहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करती हूँ। आपके सामने अभी मैं सारे ट्रेड के लिए एक एक कर सारे ट्रेड के लिए मैं सारे ट्रेड का ऑफिशियल जो सिलेबस है मैं उसके साथ डिस्कशन करूँगा और क्या स्ट्रैटेजी रहने वाली है एग्जाम के लिए, बस सीबीटी के लिए आपके किसी तरीका प्रिपेयर होना होना है उसके ऊपर भी हम बात बातें करेंगे। तो ज़रूर हमारे साथ वीडियो के आखिरी तक बन रही है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करती हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आप स्क्रीन में देख सकते हो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी सीबीटी आपका होगा, ठीक है। आ, ये पहला सिलेबस है असिस्टेंट प्रोसेस टेक्नीशियन के लिए, एपीटी शॉर्ट में लिख देता हूँ असिस्टेंट प्रोसेस टेक्नीशियन, जो भी जिसके लिए डिप्लोमा और बीएससी दोनों एलिजिबल है, तो उनके लिए वो पहला सिलेबस। उसके बाद हम फायर सेफ्टी, इलेक्ट्रिशियन, सारी सारी ट्रेड का सिलेबस डिस्कशन करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल उन्होंने लिख दिया है आपकी जो एग्जाम ड्यूरेशन रहेगा वो दो घंटे रहेगा। टोटल मार्क यहाँ पे देख सकते हो हंड्रेड मार्क है। All the question of computer based test यानी CBT are objective and multiple choice question. आपका सीबीटी में जितने भी क्वेश्चन आएगा सब सबको सारे के सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव रहेगा और एमसीक्यू फॉर्मेट में रहेगा। Total number of question in CBT is one hundred, देख सकते हो एक सौ क्वेश्चन आपका आएगा। Okay, each question carry one mark, there is no negative mark. इसको क्लियर कर दीजिए माइंड में, आपकी सीबीटी में कोई की कोई <clears throat> नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाली है, ठीक है। एक क्वेश्चन सही हुआ तो एक मार्क मिलेगा, गलत हो गया तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद सिलेबस की बात करिए, यहाँ पे देख लीजिए उसका जो सिलेबस दो कैटेगरी में डिवाइडेड है। पहला कैटेगरी पार्ट वन और दूसरा category part two. Part one general aptitude, part two technical. Part two से आपका पचास मार्क क्वेश्चन आएगा, पचास क्वेश्चन आएगा पचास मार्क का, और पार्ट टू में भी पचास क्वेश्चन आएगा पचास मार्क का, ठीक है। पहले हम पार्ट वन की बात करिए तो पार्ट वन जनरल एबिलिटी में आपका <clears throat> चार सेक्शन रहने वाली है। पहला सेक्शन में आपका वर्बल एबिलिटी व पहला पार्ट वर्बल, दूसरा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, तीसरा analytical reasoning, third general knowledge, general science and environment. यहाँ पे सबसे बड़ी बात आपकी इंग्लिश नहीं है सिलेबस में, इंग्लिश उन्होंने नहीं लिखा है तो इंग्लिश भी नहीं आएंगे यहाँ पर। वर्बल एबिलिटी आएंगे, यानी वो भी रीजनिंग के पार्ट है, क्वांटिटी एप्टीट्यूड व एलिमेंट्री मैथमेटिक्स आप कह सकते हो। उसके बाद general knowledge, general science and environment के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन रहने वाली है, ठीक है। पार्ट वन जनरल एप्टीट्यूड में आपका पचास सवाल रहने वाली है, पचास मार्क का। उसके बाद टेक्निकल का बात करिए तो टेक्निकल से आप देख सकते हो पचास मार्क का भी टेक्निकल क्वेश्चन आएगा, जिसमें आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा different type of hydrocarbon, <clears throat> flammability, explosivity and combustion, different type of heat transfer equipment such as heat exchanger, heat fire heater etcetera. उसके बाद different type of process equipment such as pump, compressor, distillation tower, stripper और एक्सट्रैक्टर एटसेट्रा। उसके बाद process instrument and control system, उसके बाद प्रोसेस सेफ्टी, उसके बाद different type of fire fighting equipment, उसके बाद utility system, property and uses, air, water, steam, nitrogen. Basically आठ चैप्टर से आपका क्वेश्चन आने वाली है। मैक्सिमम चैप्टर यहाँ पे डिप्लोमा वाला को ही है, डिप्लोमा वालों का सारे ही चैप्टर है। तो बीएससी वालों घबराना मत, आप कोशिश करिए नॉन टेक बा जिसको हम जनरल एप्टीट्यूड पार्ट वन कहते हैं, वो पार्ट वन से आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बा स्कोर करने के लिए आप कोशिश करिए। और टेक्निकल पार्ट टू में आप चाहे तो डिफरेंट टाइप ऑफ हाइड्रोकार्बन पढ़ सकते हो, बाकी डिप्लोमा टॉपिक कुछ है उसको आप पढ़ सकते हो। क्वेश्चन आपके लिए बन रहा तो अच्छा है, नहीं बन रहा है तो कोई बात नहीं, आप उसको मार्क कर दीजिए। सही हो गई तो अच्छा आपके लिए, नहीं हो तो नहीं है बुरा। तो कोशिश करूँगा मैं भी <clears throat> उस चैप्टर से रिलेटेड कुछ वीडियो भी हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली है, तो हमारे साथ बने रहिए। <clears throat> वही <clears throat> पहला सेक्शन था, पहला सीबीटी का सिलेबस हमने देख लिया है प्रोसेस टेक्नीशियन के लिए। आगे बढ़ता हूँ, दूसरा जो सिलेबस है वो है बॉयलर अटेंडेंट के लिए। बॉयलर अटेंडेंट के लिए सिलेबस है एग्जैक्टली सेम बात है, जो पहला पार्ट व जनरल एप्टीट्यूड पार्ट सारे के सारे ट्रेड के लिए सेम है। पचास क्वेश्चन आएगा, पचास मार्क का, जिसमें आपका चार सेक्शन रहेगा, verbal ability, quantitative aptitude, analytical reasoning और general knowledge, general science and environmental science, ठीक है। उसके बाद बॉयलर अटेंडेंट टेक्निकल की बात करें तो एक लंबा सिलेबस आपको देखने को मिलेगा। Water quality treatment process such as demineralization plant, analysis of water, condensation of pH, D T H, T D S etcetera, duration of water boiler, feed water preparation, steam its property, condensation system, combustion principle of properties, economizer, preheater boiler और सुपर हीटर, यूज ऑफ पर्पज देख सकते हैं आप। बहुत सारा आपके लिए चैप्टर उन्होंने मेंशन कर दिया है बॉयलर अटेंडेंट के लिए। आप ध्यान से सिलेबस को देख लीजिए, उसी हिसाब आप पढ़ते रहिए व प्रिपरेशन करिए, ठीक है। उसके बाद अगला सिलेबस की बात करें तो वो है फायर सेफ्टी ऑपरेट के लिए। यहाँ पे आप पोजीशन देख सकते हो, position fire assistant, assistant fire and safety operator के लिए उनका भी पार्ट वन व जनरल एप्टीट्यूड सेम रहने वाली है। पचास क्वेश्चन आएगा नॉन टेक से व जनरल एप्टीट्यूड से, जिसका मार्क है पचास मार्क और पचास मार्क टेक्निकल से। नॉन टेक पार्ट में आपका एग्जैक्टली वही चैप्टर है, verbal ability, quantitative aptitude, analytical reasoning और general knowledge, general science, environmental से ही क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। उसके बाद टेक्निकल बात करिए तो वहाँ पे फायर से रिलेटेड आपको पढ़ना है। टेक्निकल की बात करिए, fire engineering fundamental, fire fighting chemical, fire detection and control, fire protection, fire tender, fire service and hydraulic, fire rescue, fire investigation, inspection and testing, fire fighting system, safety engineering, fire fighting chemical, M S D C knowledge, written communication skill, ठीक है। तो उस बारह चैप्टर आपके रहेगा सीबीटी के लिए, तो अच्छा से आपको नोट कर देना है, एक स्क्रीनशॉट ले जाना है, उसी हिसाब से आपको पढ़ना है फायर फाइटिंग व फायर सेफ्टी ऑपरेट के लिए। अगली सिलेबस है हमारी इलेक्ट्रिकल व असिस्टेंट मेंटेनेंस टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल के लिए व डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल कैंडिडेट के लिए अगले सिलेबस है, उसको आप देख सकते हो। पहला पार्ट भी वही नॉन टेक व जनरल एप्टीट्यूड पार्ट, पचास क्वेश्चन आएगा पचास मार्क का, ठीक है। इसमें आपको verbal ability, quantitative aptitude, analytical reasoning, general knowledge, general science, environment से रिलेटेड रहने वाली है पचास क्वेश्चन। उसके बाद टेक्निकल की बात करिए तो वहाँ पे आपकी इलेक्ट्रॉनिक व डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड ही आएगा, जिसमें आपको basic electrical and circuit theory, दूसरा electrical mechanics, DC machine and transformer, next electrical device and circuit, electrical machine to AC machine, measurement of instrument, digital electronic transducer, generation, transmission and distribution, control of electrical machine, programmable logic control, power system, utilizer of electric power, protection and switchgear and S C A D S, SCADA, SCADA, ठीक है। इससे रिलेटेड चैप्टर से आपका इलेक्ट्रिकल क्वेश्चन बनेगा, जो कि पचास क्वेश्चन रहने वाली है और जिसका मार्क रहेगा पचास मार्क, ठीक है। तो आप अच्छा से देख लीजिए आपकी सिलेबस, जो भी आप जो कोई भी ट्रेड से बिलोंग करते हैं आप उसी हिसाब से आपका सिलेबस देख सकते हो। पहला अभी स्क्रीन पर अवेलेबल है असिस्टेंट मेंटेनेंस इलेक्ट्रिकल का। उसके बाद हम डिस्कशन कर चुके हैं असिस्टेंट फायर सेफ्टी ऑपरेटर का सिलेबस देख सकते हो आप। उसके बाद हम देखे थे assistant boiler technician, boiler attendant के लिए काफ़ी लंबा सिलेबस है बॉयलर के लिए। उसके बाद हमारी असिस्टेंट प्रोसेस टेक्नीशियन का, जिसका भी दो पार्ट रहेगा, एक तो नॉन टेक पार्ट जिसको हम जनरल एप्टीट्यूड पार्ट कहते हैं, जिसमें पचास सवाल रहने वाली है, और दूसरा टेक्निकल पार्ट जिसमें आपका पचास सब्जेक्ट रहने वाली है। यहाँ पे डिप्लोमा बीएससी दोनों कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल है, लेकिन सारी की सारी चैप्टर लगभग डिप्लोमा का डिप्लोमा का है, तो बीएससी वाला अच्छा से नोट कर लीजिए, उसी से आपको चैप्टर को <clears throat> कहीं बुक से या यूट्यूब से या ऑनलाइन सोर्सेज से आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा। ठीक है, <clears throat> देख सकते हो आपकी, मैं दोबारा कह देता हूँ, हाँ नॉन टेक सेक्शन यहाँ पे भी मैं थोड़ी सा आपको कैटेगराइज कर देता हूँ। सारे ट्रेड के लिए ध्यान दीजिए, जो नॉन टेक पर्सन है आपको पचास क्वेश्चन आने वाली है, पचास मार्क का यहाँ पे रहने वाली है, जिसमें आपको चार सेक्शन उन्होंने बताया, verbal ability, quantitative aptitude, general knowledge, और यहाँ पे general knowledge, general science, environment. यहाँ पे इंग्लिश की कोई भी उन्होंने मेंशन नहीं किया है, तो ऐसा हो सकता है वर्बल एबिलिटी से आपका दस क्वेश्चन आने वाली है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड भी आपकी दस क्वेश्चन रहने वाली है, और एनालिटिकल रीजनिंग में दस क्वेश्चन रहने वाली है, और general knowledge, general science, environment लगभग बीस क्वेश्चन यहाँ पे आने वाली है। क्योंकि यहाँ पे इंग्लिश नहीं, इंग्लिश होता तो दस मार्क वो भी आता है, लेकिन इंग्लिश मेंशन नहीं, तो इसलिए उसका जो general knowledge, general science, environment जो लास्ट पार्ट है उसमें आपको लगभग बीस क्वेश्चन आ सकता है, और बाकी तीनों सेक्शन में दस दस क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, आप उसी से पढ़िए। वर्बल एबिलिटी आपकी वन टाइप ऑफ रीजनिंग है, बाकी क्वांटिटी एप्टीट्यूड आप एलिमेंट्री मैथमेटिक्स व एप्टीट्यूड कह सकते हो, जिसमें percentage, profit loss, time and work, time distance, average, miscellaneous और किसी मेंसुरेशन और ज्योमेट्री, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है क्वांटिटी एप्टीट्यूड में। आपकी जनरल नॉलेज में current affair, history, polity, geography वो चैप्टर रह सकता है। जनरल साइंस में बेसिकली वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से क्वेश्चन रहेगा, और एनवायरनमेंट से भी क्वेश्चन एक दो आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, बाकी आपकी टेक्निकल बात करें, टेक्निकल से पचास क्वेश्चन आएगा, इसका पचास मार्क रहेगा, तो आप उसी आपकी ट्रेड के हिसाब से आप सिलेबस देख लीजिए, उसी हिसाब पढ़ते रहिए। ठीक है, हम कोशिश करेंगे कुछ नॉन टेक बाद जनरल एप्टीट्यूड पर्सन में कुछ वीडियो अपलोड करने के लिए, और असिस्टेंट प्रोसेस टेक्नीशियन के लिए हम टेक्निकल से भी रिलेटेड कुछ वीडियो अपलोड करने के लिए कोशिश करूँगा, तो हमारे साथ बने रहिए। आपकी प्रिपरेशन को अच्छा करने के लिए आपकी स्ट्रैटेजी क्या होने रहने वाली है उसी हिसाब हम भी आने वाली टाइम में वीडियो अपलोड करूँगा, तो हमारे साथ हमेशा बने रहिए। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम एक डाला था जो जो कि दो हज़ार अठारह में हुआ था, HPCL Mumbai refinery का, लेकिन अभी उस टाइम कोई भी सिलेबस उन्होंने ऑफिशियली नहीं दिया था, तो इसलिए उनसे तो कोई हेल्प नहीं होने वाली है। लेकिन उसके बाद डिट्टो अभी जो भी सिलेबस उन्होंने आपके लिए रखा है टेक्निकल, आप देख सकते हो उसी सिलेबस भी विशाखा रिफाइनरी का था, डिट्टो एग्जैक्टली वही टाइप सिलेबस विशाखा रिफाइनरी का था। तो हम कोशिश करेंगे उसका जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है विशाखा रिफाइनरी का, जो विशाखा रिफाइनरी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको हम आपके सामने आ, लाने के लिए और डिस्कशन करने के लिए हम कोशिश करेंगे। तो एक, एक और दो, दो पार्ट में हम उसको अपलोड करेंगे। तो उसका जो नॉन टेक पर्सन है वो आपके लिए सारे सारी ट्रेड के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। तो हमारे साथ ऐसे <clears throat> बने रहिए, जिसके लिए हम कोशिश करेंगे आपके लिए कुछ HPCL रिक्वायरमेंट रिलेटेड मदद करने के लिए। तो ठीक है, हम उस वीडियो में आपके साथ सिलेक्शन सॉरी सिलेबस डिस्कशन कर लिया है। तो आशा करते हूँ वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी फ़ायदेमंद होगा। तो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आपके दोस्त के साथ वीडियो ज़रूर शेयर करिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, thank you for watching.